नमस्कार, मैं जिगीषा, jigisha's kitchen में आपका स्वागत है। आज हम लीली तुवेर से lilva ki kachori बनाएंगे। ये कचौरी खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है और विंटर सीज़न में खास करके ये बनाई जाती है। गुजरात में फरसान की दुकान पर uttarayan के त्यौहार पर आपको हर शॉप पर ये lilva ki kachori देखने को मिलेगी। तो फ्रेंड्स, रेसिपी को एंड तक ज़रूर देखें और रेसिपी देखने के बाद अगर पसंद आती है तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। सब्सक्राइब करने के बाद बाजू में जो बेल आइकन आता है उस पर भी प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली सारी रेसिपी की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो चलो जल्दी से देखते हैं lilva ki kachori की रेसीपी। lilva ki kachori बनाने के लिए यहाँ पर मैंने 500 ग्राम तुवेर से दाने को निकाल दिए हैं। अब इस दाने को मिक्सर जार में डाल के मैं दरदरा सा पीस लूँगी। आप चिली कटर में भी इसे पीस सकते हैं। आप देख सकते हैं कि तुवेर के दाने को मैंने कैसा दरदरा सा पीस लिया है, बस ऐसा ही पीसना है। अब मैं गैस चालू कर दूंगी और गैस के ऊपर मैंने एक पैन रखी है। पैन के अंदर मैं दो बड़े चम्मच तेल डाल के गर्म होने दूंगी। तेल गर्म हो गया है तो मैंने इसके अंदर आधी छोटी चम्मच jeera डाला है। jeera चटक गया है तो मैं दो चुटकी hing डालूंगी। अब एक बड़ा चम्मच भर के हम till डालेंगे। ये सफ़ेद till है तो till भी चटकने लगे हैं तो गैस धीमी करके हम तुरंत ही ये जो हमने पीसी हुई तुवेर रखी थी वो डालेंगे। तो सारी तुवेर के दाने को मैंने पीस लिया था और मैंने इसे डाल दिया है। मिक्स कर लेंगे। ये soda है, दो चुटकी जितना soda है, तो इसके अंदर मैं थोड़ा पानी मिलाऊंगी और पानी मिलाने के बाद, मिक्स करने के बाद मैं इसको इस पैन के अंदर डाल दूंगी। ये डालने से तुवेर जल्दी से पक जाती है और तुवेर का जो कलर होता है वो भी मेंटेन रहता है। तो soda ज़रूर डालें। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और धीमी आंच पे हम इसे पकाएंगे। अब हम इसके अंदर स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और नमक डालने के बाद इसे अच्छे से मिलाएंगे। गैस की आंच पहले से धीमी ही है और धीमी आंच पे ढक्कन लगा के हम इसको पकने देंगे और बीच-बीच में हिलाएंगे। आप देख सकते हैं कि तुवेर हमारी पकने को आई है।
बीच बीच में मैंने इसको हिलाया था। तो अब हम इसके अंदर मसाले करेंगे। तो अदरक और हरी मिर्च की पेस्ट मैंने दो बड़े चम्मच डाल दी है। काजू के टुकड़े हैं छोटे छोटे तो इसको भी मैं डालूँगी। एक छोटी छोटी कटोरी भर के आप कम या ज़्यादा अपने पसंद के अनुसार डालें। ये किशमिश है, सूखी द्राक्ष, वो भी मैंने डाल दी है। ये सूखे नारियल का बूरा तो आप कम या ज़्यादा अपने अनुसार डालें। गरम मसाला पाउडर एक छोटी चम्मच। और ये चीनी है दो छोटी चम्मच। तो सारी सामग्री को हम अच्छे से मिलाएंगे और मिक्स हो जाए तो धीमी आंच पे दो मिनट के लिए फिर से हम इसको पकने देंगे ताकि सारे मसाले एक दूसरे में अच्छे से मिल जाए और इसका टेस्ट और भी बढ़ जाए। दो मिनट के बाद फिर से हम इसे इस तरह से हिलाएंगे। गैस अब मैं बंद कर दूंगी। आप देख सकते हैं गैस ऑफ कर दिया है। अब हम इसे ठंडा होने देंगे। स्टफिंग को मैंने ठंडा होने रख दिया है और दूसरी साइड हम कचौड़ी के लिए आटा लगाएंगे। तो दो कप मैदे को मैंने छान के लिया है। वजन से देखा जाए तो ये 250 ग्राम मैदा है। तो मैदे के अंदर मैं डालूँगी थोड़ा सा अजवाइन। तो अजवाइन को इस तरह से मसल के हम डालेंगे ताकि इसकी खुशबू अच्छे से बैठ जाए। स्वाद अनुसार इसके अंदर नमक डालेंगे। दो टेबलस्पून ऑयल डालूंगी मोयन के लिए। अब हम इसके अंदर नींबू का रस डालेंगे। तो थोड़ा सा ही हमें नींबू का रस डालना है, आधी छोटी चम्मच से भी कम डालना है। नींबू के रस से कचौरियाँ एकदम करारी बनती है। तो नींबू का रस ज़रूर डालें। सारी सामग्री को हम अच्छे से मिक्स करेंगे। सारे आटे के अंदर नींबू का रस मोयन आ जाना चाहिए, तभी हमारी कचौड़ियाँ अच्छे से बनेगी, करारी, क्रिस्पी। तो अब मैं इसके अंदर वन फोर्थ कप गेहूं का आटा डालूंगी। गेहूं का आटा डालने से कचौड़ियाँ बेलने में आसानी रहती है।
तो अब हम फिर से इसको अच्छे से मिलाएंगे और अच्छे से मिक्स होने के बाद पानी डाल के हम आटा गूंथेंगे। पानी हमें थोड़ा-थोड़ा करके डालना है, एक साथ ज़्यादा पानी नहीं डालना है। और रोटी के आटे से थोड़ा सख्त आटा लगाएंगे। इस तरह से थोड़ा-थोड़ा डालते हुए हम आटा लगाएंगे। आटे को हमें अच्छे से मसलना है ताकि कचौड़ियाँ एकदम करारी सी क्रिस्पी बने। आटे को मैंने अच्छे से मसल मसल के गूंथ लिया है। अब हम ऑयल चिपकाएंगे और ऑयल चिपकाने के बाद हम इसको ढक के 15 मिनट के लिए रेस्ट पे रखेंगे। रेस्ट पे रखने से आटा अच्छे से सेट हो जाता है। तो आप तुरंत ही कचौड़ियाँ ना बनाएं, इसको 15 मिनट के लिए रख दें। आटे को मैंने 15 मिनट के लिए रेस्ट पे रख दिया है और दूसरी साइड हमारा जो स्टफिंग है वो भी ठंडा हो गया है। तो अब मैं इसके अंदर धनिया पत्ती डालूंगी। तो धनिया पत्ती को पहले मैंने पानी से अच्छे से वॉश किया था और चॉप करने के बाद मैंने डाला है। और इसके अंदर हम डालेंगे नींबू का रस। तो 2 से 3 चम्मच भर के हम इसके अंदर नींबू का रस डालेंगे। नींबू के रस को आप इसे ठंडा होने के बाद डालेंगे तो इसका जो कलर है वो मेंटेन रहता है। तो आप नींबू के रस को बाद में इस तरह से जब फिलिंग ठंडी हो जाए इसके बाद ही डालें। अब हम सारी सामग्री को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इस स्टफिंग से छोटे-छोटे बॉल्स बना के एक डिश में रख देंगे। तो हाथ से थोड़ा मसल के इस तरह से हम दबा दबा के छोटे-छोटे बॉल्स बनाएंगे और सारे बॉल्स को हम एक डिश के अंदर रख देंगे। तो आप देख सकते हैं मैं किस तरह से बॉल्स बनाती हूँ।
आप देख सकते हैं सारे बॉल्स मैंने बना के डिश के अंदर रख दिया है। पंद्रह मिनट हो गए हैं, आटा अच्छे से सेट हो गया है। एक बार इस तरह से इसको मसल लेंगे। तो हाथ को थोड़ा ऑयल से चिकना कर लेंगे और ऑयल से चिकना करने के बाद एक बार फिर से आटे के ऊपर इस तरह से लगाएंगे। आटे से मैंने एक बड़ा सा लुआ तैयार कर लिया है और रोल बना दिया है। चाकू से मैं कट कर लूँगी और छोटे-छोटे लुए बना के तैयार करूँगी। अब हम इसे बेलेंगे, इसको हमें पतला बेलना है। तो आप देख सकते हैं कि मैंने इसे बेल लिया है और बीच में हम ये बॉल्स रखेंगे और इस तरह से हम कचौड़ी बनाएंगे। तो आप देख सकते हैं कि मैं किस तरह से कचौड़ी तैयार कर रही हूँ। तो इसी तरह से हम कचौड़ी बनाएंगे और ऊपर का जो ये साइड ज़्यादा है आटा वो निकाल देंगे। तो आप देख सकते हैं कि कचौरी हमने कितनी अच्छी सी बना दी है। तो सारी कचौरी इसी तरह से बना के मैं एक डिश में रख दूंगी। सारी कचौड़ियों को मैंने इस तरह से ढक के रखा था ताकि ये ऊपर से सूख ना जाए। अगर ऊपर से सूख जाते हैं तो फ्राई करते समय ये खुल सकते हैं। इतना सा आटा बच गया है तो इसकी हम पूरियाँ बना देंगे। तो चाय के साथ ये पूरियाँ भी बहुत ही टेस्टी लगती है। ऑयल हमारा गर्म हो गया है तो इसके अंदर मैं कचौड़ियाँ डाल के फ्राई कर लूँगी। फ्रेंड्स, आपको एक बात का ध्यान रखना होगा कि ऑयल ज़्यादा गर्म ना होना चाहिए। अगर आपने ज़्यादा गर्म ऑयल में कचौड़ियों को फ्राई की तो क्या होगा कि कचौड़ियाँ है वो ऊपर से तो जल्दी से फ्राई हो जाएगी मगर अंदर से कच्ची रहती है। तो इस बात का ध्यान रखें कि ऑयल एकदम सा ज़्यादा गर्म ना होनी चाहिए। और दूसरी बात यह है कि हमें लो मीडियम फ्लेम पे इसको फ्राई करनी है, हाई फ्लेम पे इसको फ्राई नहीं करनी है। हाई फ्लेम पे फटाफट से ये फ्राई तो हो जाती है मगर अंदर से कच्ची रहती है। तो इस बात का भी आपको ध्यान रखना है कि ऑयल ज़्यादा गर्म ना होना चाहिए और एकदम हाई फ्लेम नहीं रखनी है। तो बस इसी तरह से हम सारी कचौड़ियों को फ्राई करते जाएंगे और एक डिश में निकालते जाएंगे और आप देखते जाए। जब नीचे की साइड से थोड़ा पक जाए तब भी आप इसको इस तरह से उल्टाए, तब तक ना उल्टाए। तो अब हम इसको हिलाते हुए फ्राई करेंगे। इसको एकदम धीमे धीमे से हिलाना है, एकदम फटाफट से हिलाना नहीं है। तो सारी कचौरियों को इस तरह से हम फ्राई कर लेंगे।
इसको पकने में थोड़ा समय लगता है। कचौरियों को मैंने अच्छे से फ्राई कर लिया है। आप देख सकते हैं इसका सुनहरा कलर कितना ब्यूटीफुल दिखता है। तो बस इसी तरह से जब गोल्डन ब्राउन कलर की हो जाए तो इसको निकाल दे और बाकी की कचौरियों को भी मैं इसी तरह से फ्राई कर लूँगी। फ्रेंड्स, आपको मेरी lilva ki kachori की रेसिपी कैसी लगी? अगर रेसिपी पसंद आती है तो मेरे वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलो मिलते हैं फिर नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय।